दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करने के लिए बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, जिससे हमारे चैनल से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो सके। आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, लगभग 700 वर्ष पूर्व मेवाड़ में विकसित परंपरा फड़ चित्र शैली को प्रसिद्ध चित्रकार जिसने शाहपुरा में फड़ चित्र कला शैली को आगे बढ़ाया, प्रसिद्ध चित्रकार कौन था जिसने फड़ चित्र शैली को आगे बढ़ाया? ये थे पांचाजी जोशी। पांचाजी जोशी ने शाहपुरा में पट चित्र कला शैली को आगे बढ़ाया। भीलवाड़ा जिले के श्री लाल ने फड़ चित्रकला को अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई। किस लोक देवता की जीवन गाथा पर आधारित इनका एक बहुमूल्य फड़ चित्र जर्मनी की कला संग्रहालय में है? देवनारायण जी का। देवनारायण जी के फड़ को श्री लाल भीलवाड़ा के श्री लाल जी ने अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलवाई। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे लोकप्रिय फड़ बाबूजी की फड़ है। इस फड़ का वाचन किस जाति के बोपो बोपा बोपी करते हैं? इसका वाचन रात्रि में किया जाता है। बाबूजी के फड़ का वाचन आईडी जाति के बोपा बोपियों द्वारा रात्रि में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रामदेव जी की फड़ का वाचन कामड़ जाति की भोपे करते हैं। इसमें रावण हत्या यंत्र का उपयोग किया जाता है। तो बताइए रामदेव जी की फड़ का निर्माण इसके द्वारा किया गया था? रामदेव जी की फड़ का निर्माण चौथमल जोशी द्वारा किया गया था। किस फड़ में किसी प्रकार के वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है तथा उस पर वाचन दिन में किया जाता है? सॉरी, तथा उसका वाचन दिन में किया जाता है तथा इसका वाचन भाट जाति के भोपे हाड़ौती में सर्वाधिक करते हैं। रामदला कृष्णदला के फड़ का वाचन भाट जाति के भोपे हाड़ौती में सर्वाधिक करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को किस क्षेत्र के भोपा रामलाल व भोपी पतासे ने एक डॉक्यूमेंट्री में लोक देवता के रूप में प्रदर्शित किया है? वह इन दोनों ने किस क्षेत्र में अमिताभ की फड़ का वाचन एक महानायक के रूप में किया है? भोपा रामलाल और भोपी पतासी ने सुपरस्टार अमिताभ बच्चन की फड़ का वाचन मारवाड़ क्षेत्र में एक महानायक के रूप में किया है। अगला क्वेश्चन है, बातिक चित्रण का एक शिल्प है। बातिक के कार्य के लिए सीकर का खंडेला देश विदेश में प्रसिद्ध है। खंडेला के किस प्रसिद्ध बातिक शैली के चितेरे ने इस शैली के अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय चितेर के रूप में कार्य किया? श्री उमेश चंद्र शर्मा ने बातिक शैली को अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई। अगला क्वेश्चन है, उदयपुर का मच्छंदर नाथ मंदिर अपनी झाइयों के लिए इतना प्रसिद्ध है कि इसका नाम ही बदल गया है। बताइए इस मंदिर, प्रसिद्ध मंदिर का क्या नाम है? संजय मंदिर है। उदयपुर के मच्छंदर नाथ मंदिर का नाम संजय नाथ मंदिर भी है। राजस्थान के किस मंदिर में श्राद्ध पक्ष में प्रतिदिन आकर्षक सांझी बनाई जाती है, जो काफी प्रसिद्ध है? लाडली मंदिर में श्राद्ध पक्ष में प्रतिदिन आकर्षक सांझी बनाई जाती है, जो काफी प्रसिद्ध है। राजस्थान में विभिन्न पर्व त्योहारों एवं मांगलिक अवसरों पर कागज पर बने चित्रों द्वारा देवताओं का प्रतिष्ठान किया जाता है। कागज पर बने ये चित्र पाने के नाम से जाने जाते हैं। तो बताइए राजस्थान में पाना सबसे अधिक कलात्मक एवं जिसमें चौबीस श्रृंगारों का चित्रण है, कहाँ का प्रसिद्ध है? पाना श्रीनाथ जी का प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, मांडने का अर्थ होता है चित्रित अथवा लिखित अंकन चित्र। मांडने अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। निम्न में से सही सुमेलित नहीं है। उत्तर प्रदेश में कोमल के नाम से नहीं जाने जाते हैं, बाकी सभी में राजस्थान महाराष्ट्र में रंगोली के नाम से जाने जाते हैं। मांडने गुजरात में सात्या के नाम से जाने जाते हैं और बंगाल में अल्पना के नाम से जाने जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, पिछवाई नाथ द्वारा शैली में श्रीनाथ जी आकर्षण के प्रमुख केंद्र हैं। तो बताइए जोशी परिवार के दोनों भाई टेकजी व मुकुंद जी ने पड़ शैली के चित्र चित सॉरी पड़ शैली के भित्ति चित्र एवं पिछवाइयों का निर्माण का प्रारंभ किया। 1850 ईस्वी में प्रारंभ किया। क्लॉथ आर्ट के प्रणेता कौन है? क्लॉथ आर्ट के प्रणेता कैलाश जोटिया है। अगला क्वेश्चन है, जैन चित्र शैली का प्रमुख चितेरा या प्रसिद्ध चितेरा कौन था? जैन चित्र शैली का प्रमुख चितेरा कैलाश चंद्र शर्मा था। अगला क्वेश्चन है, किसको भित्ति चित्रों के कारण ओपन आर्ट गैलरी कहा जाता है? शेखावाटी को भित्ति चित्रों के कारण ओपन आर्ट गैलरी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग का विस्तार एवं परिवर्तन किसने करवाया था? चित्तौड़गढ़ दुर्ग का विस्तार और परिवर्धन महाराणा कुंभा ने करवाया था। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नवलखा बुर्ज किसके द्वारा बनवाया गया, जो एक लघु दुर्ग है? चित्तौड़ दुर्ग में नवलखा बुर्ज बनवीर द्वारा बनवाया गया। कुंभलगढ़ दुर्ग की आधारशिला कब रखी गई थी? कुंभलगढ़ दुर्ग की आधारशिला चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में रखी गई थी। निम्न में से जल दुर्ग है गागरोन दुर्ग। गागरोन दुर्ग एक जल दुर्ग है। ये क्वेश्चन बार कई एग्जामों में बार बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दुर्ग है गिरी दुर्ग की श्रेणी में नहीं आता है? जूनागढ़ दुर्ग गिरी दुर्ग की श्रेणी में नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर ने रणथंभौर दुर्ग का निर्माण कब करवाया था? रणथंभौर ने रणथंभौर दुर्ग का निर्माण रणथंभौर सवाई माधोपुर में नौ सौ चौरानवे ईस्वी में करवाया था।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संकट के समय मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा? संकट के समय मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली स्वर्णगिरी जालोर दुर्ग रहा। अगला क्वेश्चन है, सोजत दुर्ग में स्थित रामेलाव तालाब का निर्माण किसने करवाया? सोजत दुर्ग में रामेराव तालाब का निर्माण राम ने करवाया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैसलमेर दुर्ग कौन सी पहाड़ी पर स्थित है? जैसलमेर दुर्ग त्रिकुट पहाड़ी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महाराजा मानसिंह पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय किस दुर्ग में स्थित है? महाराजा मानसिंह पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर दुर्ग में स्थित मोती महल का निर्माण किसने करवाया? जोधपुर दुर्ग में स्थित मोती महल का निर्माण महाराजा सूर सिंह ने करवाया। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किस किले का प्रारंभिक नाम कुमथाना किला था? सिवाना दुर्ग का प्रारंभिक नाम कुंभथाना किला था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग के तालाब को गोमांस से भर दिया था? अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग के तालाब को गोमांस से भर दिया था। अगला क्वेश्चन है, किलोनगढ़ दुर्ग कहाँ पर स्थित है? किलोनगढ़ दुर्ग बाड़मेर में स्थित है। गुजरात शासक महमूद बेगड़ा के किस किले पर आक्रमण के दौरान मधुमक्खियों ने हमला किया था? अचलगढ़ के अचलगढ़ के दुर्ग पर आक्रमण के समय गुजरात के शासक महमूद बेगड़ा पर मधुमक्खियों ने हमला कर दिया था।